हलो गाईज और वेल्कम बाक तू माई चानल सिर्फायर्स दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका वर्ल्ड हिस्ट्री की सीरियस में और मैं प्रसना वर्मा आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहे हूं इसका लेक्चर 20 दोस्तों आएए शुरू करने से पहले चैनल को दरूर सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अप्डेट्स मिलती रहें दोस्तों इस लेक्चर के अंदर हम इंटरनाशनल रिएशन 1933 से नाइन तक के बारे में और बहुत सारी हिट्लेस रिएट लेट चीजों के बारे में भी अच्छे जैसे इटली जर्मनी और जिपान का यह वो पीरिट था जब जर्मनी ने शुरू कर दिया था अपने ट्रीटी ऑफ वर्सली इसको वाइलेट करना लोकार्नो स्पिरिट जो कि पॉजिटिविटी का मार्थ था रिलेशन में ब्रीटेन फ्रांस और जर्मनी के बीच में अब कि देथ हो गई थी 1929 में तीसना जो जो डिकेट था 20th century का इसमें एक्स्ट्रीमिजम की शुरुआत देखने को मिली एक्स्ट्रीम नाशनिजम की मिली एक्स्ट्रीमिजम की मिली जपान इटली और चर्मनी के अंदर आईए कुछ चीजें आपको बदाना चाहती हूं जो आप समरे कह सकते हूं इन सारे इवेंट्स की जैसे कि पहली बात कि जपान ने मैंशूरिया को इंवेट कर लिया था 1931 में और लीग ऑफ नेशन पूरा कुछ नहीं कर पाया तब फेल हो गया तब फोर्स करने को जपान को इस से विड्रॉ करने को दोस्तों यह विजन आईएस के नोट्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं ध्यान से समझेगा 1933 में जर्मनी ने भी विड्रॉ कर लिया फॉम दा व यह एक दम पेकार हो गई थी बॉडी चौथा मतब तीसरी बात यह कि जर्मनी ने इंट्रियूस करा कंस्क्रिप्शन इन 1935 यह सब इवेंट्स हम पुराने पढ़ चुके हैं बहुत इंट्रेस्टिंग कि आपको बार बार याद आता रहेगा चौथी बात कि इस्ट्रेस आ अग्रीमेंट 1935 का जिसने जर्मनी को अलाओ करा कि इसने सब्मरीन वगेरा बना सके और लेकर आये जो एंड ऑफ इस्ट्रेसा फ्रंट दोस्तों फिर बात आते हैं मसूलनी ने इंवेट करा अबसीनिया को 1935 में री मिल्टरिजेशन हुआ राइंड लैंड का 1936 में रों ब और जपान ने शिर्वात करी फुल इंवेजन चाइना की 1937 में इसके साथ साथ एंशलेस हिटलर ने अनेक्स किया और उस्ट्रेलिया को 1938 में इसके अलावा अगर मैं बताऊं तो भई आपका म्यूनिक कॉन्फरेंस हुआ 1938 में इसमें हिटलर को यहां मिला स्टेंट लांट शेदो शर्वाकीया से और परॉमिस ओफ नॉट लाइंक्स क्लेम डाल को इशर्ना को स्टेंख करी और पुलंड इसके अगयंस था साथ में ब्रिटेन और फ्रांस ने अग्री करा कि हम सपोर्ट करेंगे पोलैंड को अगर जर्मनी अटाक करता है उसके अलावा हिटलर ने यहाँ पे साइन करा एक नॉन अग्रेशन पैट को युएससर के साथ में 1939 में और अटाक कर दिया पोलैंड को और लास में ब्रिटेन ने डिक्लेर करी वार जर्मनी के उपर और इसके साथ शुरुआत हो गई वर्ल्ड वार टू की आईए जैपनीस अग्रेशन के बारे में बताती है दोस्तों यहाँ पे तीन इंपोर्डेंट आक्ट हैं जैपनीस अग्रेशन के इस पीरिड में इसने इ जैपान वर हुई थी 1937 से 45 तक जिसकी वज़े से जिसे मर्ज करा गया था वर्ल्ड वार टू में जो लास्ट करी 1945 तक एक इवेंट होता है इंवेशन ऑफ मैंशूरिया बहुत इंपोर्टेंट है 1935 का दोस्तों अगर मैं इसके बारे में बताऊं तो काफी से यहां पर बढ़ता हुआ फ्राइस था यहां पर डिक लाइन हो रहा था और मतल्ड जो प्राइस का चावल का यह यहां पर गम हो गया था फ्यू क्योंकि चावल की बहुत हर्वस्ट हो तो बहुत उपच होई थी वहां पर जापनीस की पॉपलेशन वह थी अंडर वो भी बढ़ रहा था मैंशूरिया में जिससे खत्रह था Japanese इंट्रेस्ट को मैंशूरिया में जैपान ने इन्वेस्ट करा था बहुत सारा पैसा इंडस्ट्री में और इंफ्रस्ट्रक्शर डेवलप्मेंट प्रोजेक्ट में मैंशूरिया के अंदर खास कर साउथ मैंशूरिया में सिंस रूसो जपान वार जो 1945 की हुई थी जब जैपान ने यहां पर प्रिब्लेच पोजिशन पाई थी साउथ मैंशूरिया की और पोर्ट आर्थर की बाइं 1931 जैपनीज को कंट्रोल मिल गया था मैंशूरिया के रिलवेस का और बांकिंग सिस्टम का इसलिए जो मिलिटरी अटैक था मैंशूरिया का वो इग्नोरिंग दा रिजर्वेशन ऑफ जैपनीज गवर्मेंट फिर आया रिजल्ट क्या रहा जब इस मैंशूरिया को इंवेट करा गया दोस्तो जैपन ने डिक्लेयर कर दिया मैंशूरिया को इक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पे मैंशू को की और अपना इक पपेट सरकार पपेट गवर्मेंट वहां स्टॉल कर दी लीग ऑफ ने ने हैड ओपाइंड आट ट जपान के साथ और बिना यूएस के बैकिंग के बिटेन और फ्रांस ने तो रिव्यूज कर दिया हम भी नहीं करेंगे पैसा ही नहीं है इसलिए यह एक आक्ट ऑफ अपीजमेंट बन गया जपान का बाइद वेस्टेन पावर्स फिर आई बात इंवेशन नॉर्थ इस जपान यहां पर उक्ट पाई कर पा रहा था एक भारी मात्रा का एरिया बाइंटीन थर्टिफाइव और इसने फाइदा उठाया सिविल वार का जो की आपका क्यूमेंट टंग गोर्मेंट डिस कीम्टी और च्यांग काई शेक और चाइनीज कम्यूनिस पाटी ऑफ माउट की बीच में चल रही थी जो आज आप रिलेट कर पा रहे होगे ताइवान और चाइना से फिर हुआ फुल स्केल इंवेजन चाइना का 1937 में तो दोस्तों जब साइन करा एंटी कमिटन पाक्ट को वे जर्मनी 1936 में तो जापान ने प्लान करा कि हम क्यों ना फुल इंवेज 1938 तक शंगई और नांकिन दाट इस चियांग काई की जो शेक की क्यापिटल थी वो आगए जैपनीस कंट्रोल में बट इट वस नॉट अचीवड फुल विक्ट्री अब क्या हुआ कि ये इसलिए क्योंकि बाई 1936 तक के लिए यहाँ पर टूस था बेट्वीन दा कमिश सी आफ टैक्लिंग दर जैपान जो एक्स्प्रीन करता है ग्रेटर सेक्स जैपान की रही 1936 तर साथ में रश्या ने भी मदद करी चाइनीज को बट इसे कुछ फुल इंगेज नहीं हुआ विकॉस ये खुद भी नहीं चाहता था कि फुल स्केल वार हो इसकी जैपान के साथ म तो मोटे मोटे तोर पे अगर हम देखें वर्ल्ड वार टू की वज़ा तो यहां पर जैपान उस समय जैपान ने कंट्रोल कर रखा था जारत तर इस चाइना वाइल च्यांग काई शेक और माओ ने कंट्रोल कर रखा था सेंट्रल और वेस्ट इंपाल्ट को यार्यू करा अल्दो लीग ओफ ने कंटम करा जैपान को बट वह इतना स्ट्रॉंग नहीं था कि एक फर्म आक्शन लिया जा सके बिकॉस यूएस पॉल्सी आइसोलेशन जो कि हम बार बार डिसकस करते हैं यह सेसार नहीं चाहता था फुल स्केल वार जैपान के साथ और प्रिटेन और बहुत बीजी थे कॉपी करने में मतबाहर निकलने में कोपिंग करने में विद्धा हिट ला आएए अब मसूलीस की फॉरण पॉलसी की बात करते हैं दोस्तों 1919 से 24 की बीच में मसूलीस पावर में आये 1922 में जल्दी इन्होंने शुरू करा यहां पे इंप्लिमेंट करना एक अग्रेसिव फॉरण पॉलसी को इन्होंने बॉम करा ग्रीस को ओवर दा कॉरफू इंसिदेंस इन दा 1923 जिसे हमने पहले आपको डिसकस किया है जहां पे ग्रीस को फोर्स करा गया था फुल कंपनसेशन देने के लिए जो कि इटली डिमांड कर रहा था यहीं की बात है कि जो कॉंफरेंस थी अमबैस्टर की से ओवर रूल करती थी यह ओपिनियन लीग ऑफ नेशन्स का और साथ में फ्यूम की बात करें तो 1924 इटली ने इन्वेट करा और साथ में यहां पे तुक ओवर करा इंडिपेंडिन इस्टेट ऑफ फ्यूम को 1920 के बात दोस्तों अगर बताऊं तो टेरिटरी फ्यूम की वो यही कंटेंशन की वज़ा बनी बेट्वीन यूगोसलाविया और इटली के बीच में कॉंप्रमाइस के तौर पे एक ट्रीटी ऑफ रपेलो को किया गया 1920 में इसकी वज़े से क्या था कि फ्री सिटी ऑफ फ्यूम को इसने प्रोवाइ जब तक के लिए इटली ने अपने टूप्स को नहीं भूजा और यूगोसलाविया ने अगरी नहीं कर लिया फ्यूम का एनेक्सेशन बाई इटली आगे बात बढ़ती है यह तो हमने 1919 से 1924 तक बताया अब उसके बाद 1924 से 1934 तक दो कंसर्स ने डॉमिनेट करा इटालियन ने बतायी लास लेक्चर में और इटली जो है इसके भी एक कॉंपेटिंग इंट्रेस्ट थी फ्रांस पॉर इंफ्लूएंस इन दा मेडिटेरियन और बालकांस दूसरी बात इटली को यह डर था कि जर्मनी हो सकता है कि वह अनेक्स कर ले आस्ट्रिया को जिसकी विज़े स से क्या हो कि विचले इन नौर्थ इस्ट ओफ इटली और यह अक्ट करे एक बफर स्टेट के तौर पे इटली और जर्मनी के बीच में पिराई कहानी यहां पर आगे बढ़के लोकानू ट्रीटीज और इटली के बारे में दोस्तों इटली ने पार्टिसिपेट करा लोकान को साथ में जर्मनी फ्रांस और बेल्जियम ने प्रॉमिस करा कि हम एक दूसरे के फ्रेंटेश को रिस्पेक्ट करेंगे इटली और बिटेर एक गैरेंटर के तौर पे रहे और इन इवेंट ऑफ अग्रेशन कोई भी अगर करता है इन तीनों के द्वारा यसे फ्रांस बेल इंटरेशन था इस्प्यूट का कि बिचॉलिया बनेंगे विस्पेक्ट बाउंडरी इशूस इन आर्बिटरेशन ट्रिबिनन या फिर पर्वरेंट कोल्ट ऑफ इंटरनाशनल जस्टिस में बट जर्मनी ने गैरंटी नहीं करा अपने फ्रेंटेर को पोलैंड और शितुस के द्वारा आई कहानी आगे बढ़ती है और अब इटली इन बालकांस के बारे में बताते हूं दोस्तों हुआ क्या कि यहां पे डियूरिंग दिस डिकेड इटली ने कोशिश करी कि अपना इंफ्रेंस के बढ़ा दे बालकांस में बाय हाविंग अच्छे रिलेशन्स क्योंकि एकनोमिक और डिफेंस पक्ट जो साइन हुए थे इन दोनों के बीच में उसकी वज़े से अलबेनिया यह इस था यूगोसलाविया के यह सर्भिया ही वज़ा था विच वाल्ट अब यूगोसलाविया जो इसने को मतलब इच्छा जिता ही थी कि टरिटरियो अफ आफर फर्स वेलकॉन वर 1921 की बट अलबेनिया को एक इंडिपेंडेंटेंट स्टेट बना दिया गया दिरिंग पीस सेटेल्में और जो इंफ्वेंस था अलबेनिया के ऊपर प्रोवाइड इटली विद कंट्रोल इन अरिया अराउंड अडरियाटिक सी इससे इटली को य अब इसने सपोर्ट करा ब्रिटेन का क्लेम ओवर मौसुल प्रोवेंस ऑफ इराग जिसमें तुर्की जो है मतलब तुर्की की भी इच्छा थी कि इससको मिल जाए बट लीग ओफ ने फ्रेवर करा था ब्रिटेन को इस डिस्प्यूट में और तर्की ने अगरी कर दिया कि ह इस डिसीजन को अगरी करते हैं 1926 में बदले में ब्रिटेन ने एक पाल्ट सुमें लैंड का इटली को दिया और परदर इटली ने साइन करा एट नौन अग्रेशन पाक को USSR के साथ में 1933 में इसके साथ डेवलप्मेंट इटली का रिकनाइस करा गया रिकनाइस करता है सरकार हो USSR की और दस दूरिंग इस डिकेड इटली इंगेज हुआ दान इन अग्रेशिव फॉरेंड पॉलसी अब आप कहेंगे माम 1934 के बाद क्या हुआ तो भाई 1934 के पहले यहां पर समझे कि अग्रेशन पाक्ट हुआ था विद उससार इन 1933 ठीक है यह 93 लिखा हुआ है यहां में 1933 है यहां समझे क्या हुआ कि यहां पर विद इस डेवलपमेंट इटली ने रिकगनाइस करा सरकार को USSR की और इसलिए यह डिकेड पूरा बन गया यहां पर दस डूरिंग इस डिकेड इटली इंगेज हुआ और दादा डुपलमेसी में दान इंद अग्रेसिव फॉरें अब आप कहेंगे कि मैं 1934 के बाद क्या हुआ तो 1934 के बाद मसूली आफ्टर इनिशन अपोजिशन टू हिटलर ग्राजुली यह डिफ्ट हुए तोवर्ड जर्मनी और इटली कमिट करने लगा बहुत सारे आक्स ऑफ अग्रेशन को अब बात आती है आस्ट्रिया जर्मनी इटली का क्या हुआ तो मसूली ने कोशिश करी मजबूत बनाने को आस्ट्रिया को अगेंस नाजी जर्मनी बाइ सपोर्टिंग दा आंटी नाजी गवर्मेंट जो कि आस्ट्रिया की थी बाइ साइनिंग दे ट्रेइड अग्रिमेंट्स 1934 की बात है जब आस्ट्रियन चांसलर को मर्डर कर दिया गया नाजिस्ट प्रोसेट्सर के द्वारा और इसे के बाद मसूली ने भीज़े ट्रूप्स यहां पर इटली आस्ट्रिया फंटर में ताकि यह प्रियम्ट कर सके किसी भी जर्मन के अटाक को अगर वो आते हैं अ और अच्छे हो गए फिर आई बात इस्ट्रेसा फ्रेंट 1935 की एम यह था कि हम रियाफर्म करेंगे इस लोकानो ट्रीटीज को और डिक्लेयर करेंगे कि इंडिपेंडेंस हो जाए और यह कॉंटिनीव रहेगी इंस्पायर करने के लिए इनकी कॉमन फॉलसी को सिग्नेटर करा हिट्लर के इस डिसीजन को तो इंटेड्यूस दा कंस्क्रिप्शन एट इस कंपसरी मिलिट्रिस सर्वेस को 1935 जो कि एक वाइलेशन तर्टीव वर्सलिस की और इसका उपोजिशन करा सबने साथ में ब्रिटीन फ्रांस और इट्ली ने गैरेंटी करा एक इतालियन फ्रे ट्रस्ट ब्रिटेन से बिलकुल खतम हो गया और फ्रांस अब जो है इसने यह भी डिसपॉइंट हो गया था ब्रिटेन से और अंगलो जर्मन नैवल अग्रिमेंट यहां पे खतम हो गया इसने ब्रोक कर दिया स्ट्रेट अफ्रेंट को यह डिप्लोमाटिक विक्ट्री रह करते है 1935 की जल्द ही मसूली को इनवेट करा गया मसूली ने इनवेट करा अबरसीनिया को एथोपिया को और कुछ मेजर रीजन्स थे इसके इनवेजन के जैसे की मसूली ने चाहा कि हम एवेंच करेंगे जो भी हमारा लॉस एटली का इन दे 1896 वार में विद अबरसीनिया और विक्ट्री जो है इससे यहां प्रिस्टेज और बढ़ेगी हमारे हम मसूली ने चाहा कि हम डाइवर्ट करते पब्ली का अडिक्शन जो अटेंशन है पब्ली का फ्रॉम दे लोकल प्रॉब्लम्स और पॉब्लारिटी अपनी बढ़ा रहते हैं तो इटली अभी भी एक इंपाक्ट ग्रेट डिप्रेशन का फेस कर रहा था और इटली जो है उसको एक एक्सपोर्ट मार्केट मिल जाती और इसलिए इससे और बढ़ावा मिलता ओवर दे एक्नॉमिक प्रॉब्लम्स तो यह जो अटेंट था ना रिवाइब करने का स्ट्रेसा फ्रेंट को इसमें इसलिए इसलिए इटली अब यह सारे गोड्स मेचर इंपोर्ट होजे थे इटली के लिए और बिना बैन करें ट्रेट को इन सारे गोड्स का संक्शन्स तो बिल्कुल बेकार से इटली वीक तो हो नहीं सकता था तो दोनों ही ब्रिटीन और फ्रांस जो थे वह एक्नॉमिकर और मिलिट्री अन्प्रिपेर्ट थे फॉर थे वार दाट में रिजल्ट फॉम्दा संक्शन्स बैनिंग ओल और ओल और एक्सपोर तो इटली इसलिए यह पॉल्सी अपीस्मेंट को फॉलो करा गया बिल्टेन और फ्रांस के द्वारा और लीग ऑफ निशन्स फेल कर गई इस इंशौर कराने में इस बात को अबसीनिया की इंडिपेंडेंस को लीग ने और इसके लूशन ऑफ कलेक्टिव सेक्योर्टी जो मैंने बताया ना परे डिसकॉस किया था वह एकदम बिकार रहा डिसकरिट करा और डिस्पाइट अपार्ट इस संक्शन्स वह कुते और बदले में मसूलनी डिट नॉट अबजेक्ट टू अनेक्सेशन ऑफ ऑस्ट्रिया जो जर्मनी ने किया था नाइटीन था इसलिए कहते हैं किसी को इतना मत चुड़ाओ कि वह तुम्हारे दुश्मन के साथ जाके मिल जाए फिर आई बात इटालियन रूल की इस्पैनि सिविल वार यह लड़ी गई थी बिट्वीन दर राइट विंग और लेफ्ट विंग फाक्शन के बीच में जो लीडर थे इस राइट विंग फाक्शन के वह थे फ्रांको मसूली ने भेजी ट्रूप्स इस्पैन में लड़ने के लिए फ्रांको की साइड से जो मसूली कि यह इच्छा थी कि दूसरा फासिस स्टेट यूरॉप के अंदर हो जो कि आट करें एक अलाय के तौर पे और शिफ्ट करें बैलेंस ऑफ पावर को इन फेवर ओफ इटली कहान ही आती है आगी की तरफ और अब बात करते हैं रोम बर्लिन एक्सिल्स की दोस्तों 1936 की बात है जब मसूली ने हाथ मिला लिया इटलर के साथ में तो डिकलेर दा नोशन आफ रोम बर्लिन एक्सिल्स यह इंप्लाय करता है कि सारे ही पीस लविंग नेशन्स जो कि यूरॉप के अंदर है वो रिवॉल्व करेंगे अराउंड एक्सिल्स जिसे फॉर्म करा गया ह इसलिए इटली और जर्मनी का यह इच्छा थी कि हम एक अलान सिस्टम बनाएं अपने साथ लाके बहुत सारी स्टेट्स को जितनी हो सकेंगी अपने इंफ्लुएंस में लेकर आएं फिर आई बात आंटी कमिटन पाक्ट की तो दोस्तों 1937 की बात है जब इटली ने हाथ मि जब जोइन करा हाथ का मिला लिया जोइन कर लिया इस असають को पाक्ट को जो अब इसके अंदर जपैन इटली और जर्मनी थे इसंद को साइन करती पॉपिल्लाइटी मसूली की टैलynnण्स के बीच में कम हो गई आज पब्लिक को यह लगता था कि पाक्ट है अग्रेसिव 38 की यह रिजल्ट यह हुआ जर्मनी के अंदर जर्मनी को और जर्मन पॉपलाइस टेरिटरी मिल गई सुधन टिलांट की मतलब श्यदोसलवाकिया की पार्टिसिपेशन कॉन्फरेंस के अंदर जो रिजल्ट हुआ वो टेंप्रेरी इंक्रीस हुआ मसूलनी की फिर हुआ इन्वेजन अल्बेनिया का 1939 में दोस्तो मसूली ने इन्वेट करा अल्बेनिया को 1939 में और यह अन्नेसेसरी आग्ट था अग्रेशन का क्योंकि अल्बेनिया और जो दोनों ही कंट्रीस थी यह फ्रेंडली रिलेशन भी रखती थी तो अनेक्सिशन से क्या फाइ इसने रिसेंट्ली एन्वेट किया था और उस्ट्रिया को 1938 में और मसूली यह नहीं चाहते था कि वह पीछे रहे जा इन दर रेस ऑफ पॉपिलारिटी विद हिट्लर वांटेड टू भी सीन अजन एक्वल और लास्ट में आता है पैक्ट ऑफ स्टील 1939 का दोस्तों इसको सा होती है तो कहानी आगे बढ़ती है और अडोफ हिटलर और नाजीस के बारे में आपको बताती हूं दोस्तों गौर से समझेगा कुछ चीजों के बारे में जैसे कि कुछ important events हुए थे जिने characterize करता है हिटलर के conduct से in international affairs from 1933-39 के में यहां हिटलर के अगर एम की बात करें तो एम यह था कि हम भी chancellor बना 1933 में उसके पहले इसने यहां पे एम जो नाजी पार्टी के से सामने राया अगर माली जैपावर में आता है तो इसने बताया कि हम और सामने क्या इच्छाए है मेरी और हिटलर इसने यह इच्छा जताई कि जर्मनी को एक बड़ी पावर बनाएगा और अपनी ग्लोरी थी वह वापर से रिस्टोर करेगा इसके आएक को इसके इम्स क्या थे तो वह आपको बताती हूं प्रिटी ओफ वर्सलीज को डिस्ट्रॉइ कर देगा एक स्टॉंग आर्मी बनाएगा सारे जर्मन्स को लेकर आएगा इंसाइड थर्ड रीच बाई अनेक्सिंग आस्ट्रिया और पाल्ट ओफ शरुसलवाक्या को और पॉलैंड को दोनों ही के पास एक इंपोर्टन जर्म मैनोर्टी पॉपलेशन थी और रिकवरी करेगा सार की दांसिंग के और पॉलिश कोरिडॉर के तो अब जारतार जो एम था उसे तो अचीव कर लिया गया 1938 तक बिना किसी वार के और इसलिए सवाल अब उठा कि क्यों आखिर कर वर्ड वार टू जो है होगी और इसे क्यों कर रहे हैं अभी तक कर रहे हैं इससे क्या हुआ इस लीड़ उस टुड़ सेट ऑफ एम तो एक तो इच्छा हो गए ना तो अब आप कहेंगे क्यों फिर वर्ड वार वर हुई वर्ड वार टू ही तो रीजन ये था ये कुछ और भी चीज़े थी यहां पे जो की कुछ डिस कुछ स्कॉलर्स ये कहते हैं कि हिट्ल का एम अनेक्सेशन का और और श्रेजरस लवाकिया पार्ट और पोलाइंड का यह सहुर्ष शरुबात थी और इसका जो इच्छा थी वह था कि हम पूरा एक वेल होल स्रेजरस लवाकिया और पोलाइंड अस पर कब जया लेंगे इस यह भी था कि रश्या को उक्यूपाई करेगा एस फार एस युराल माउंटेंज और रश्या को डढ़ता जर्माइन इंटेंशन का अच्छिप्टेड मेनी फैक्ट्रीज तो इस तो इस अरे एरियास का इसे जर्माइन को यहां एक लिविंग स्पेस मिलेगी यहां पर लेबं जैसे की प्लान का इच्छा यह थे कि हम डिस्ट्रक्शन करेंगे इस कमिजम का दूसरे स्टेज की बात करें तो यह एक कॉनकर्स था आफ्रिकन कॉल्नीज को अधर यूरोपियन पावर्स और सेट अप करना बेसिस को इस अट्लांटिक ओशन में दोस्तों को जो स्कॉलर्स आर्यू करते थे कि हिटलर नहीं चाहता था वार को वर्ल्ड वार को बट सिर्फ लिमिटेड वार को चाहता था पॉलैंड के साथ में हिटलर को पता ही नहीं था कि ब्रिटेन की काफ़े सीरियल्स है लेके इस प्रॉमिस को कि वो पॉलैंड को प्रिटेट करेगा पॉलैंड रिफ्ट करा सुदेन लैंड को हिटलर को और अगर बिटेन चाहता तो चेक करता जर्मन एक्सपैंशन को देन शुजसलवा किया वोड़ हाव फॉर्म्ड बेटर अलाय दैन पोलाय सो क्यों आखिर कर बिटेन मतलब अगर देखें सो वाई वोड बिटेन रिस्क गोइंग टू वार विदवी कर अलाय क्यों कमजोर वाले के साथ क्या आई आपको कुछ बाते लेके चलती हूं हिटलर के सक्सेस की तरफ दोस्तों वर्ल्ड इसाममेंट कॉन्फरेंस 1932-33 की हिट आपको बताया होगा जब फ्रांस ने अगरी नहीं करा था ग्रमेंट की कंदीशन को पारिटी को इन दा आममेंट। विटेन सिंप्रेटिक था जर्मन के स्टैंड को लेके और इसने देखा कि इस से और दिमांड है। टिपलोमाटिक विक्री इस हिटलर की ये बढ़ी और की आवामेंट जर्मनी को लेके भी बात हुई फिर आई बाद 10-year non-aggression pack Poland के साथ में 1934 का तो पुलांट हमेशा से अंशिस था जर्मन की design को लेकिया इसको डड़ था कि यर्मनी यहां पे ले लेगा इसको टेक पाक करेगा Polish corridors को जिसमें कुछ areas आते हैं को अब यहां पे देखिए British ने क्या कर रहा है न अभी इस बास समझेगा क्या हुआ क्या ने हुआ अब यहां पी क्या हुआ तो majority of population थे एरिया में वह Polish थी और Polish corridor की में सिंस इसमें excess था Baltic Sea का और काफी crucial चीज़े थे तो non-aggression pact जो मैंने बताया कि Britain ने evidence ले लिया था Peaceful का और इस Act के बारे मैंने पुरा-पर बताया आपको फिर आई बात SAR कि मैंने explain किया है 1935 की plebiscite SAR के अंदर यह भी promise करा गया था कि होगा 15 सालों के बाद under the treaty of Versailles तब तक के लिए coal mines को use करेगा France और लीक का mandate commission जो थी इसने कहा कि plebiscite successfully और territory को handover कर दिया Germany को after the 90% of people voted in favor Hitler का attempt जो था pacify करने का France को after the non-aggression pact with Poland यह कहता है कि transfer of SAR was removed और सारे दुखदर जर्मनी और France के बीच में फिर आया conscription 1935 में conscription यह एक compulsory military service थी दोस्तों treaty of Versailles ने रोख लगा थी जर्मनी पे कि आप यहां पे introduce नहीं कर सकते इसको लेकिन Hitler ने introduce करा इसको 1935 में इसका excuse यह था कि Britain के पास इसमें में तो Britain has just increased the strength of his air force and France has increased the tenure of conscription from 12 to 18 months इसलिए France और Britain जो है वो prepare कर रहे है military deal के लिए future में हमारे जर्मनी के लिए खत्रा है तो इसलिए conscription लाके Hitler ने announce करा कि हम भी आर्मी को six lakh men की raise करेंगे और यह फिर से violation था इस treaty of Versailles का जिसमें एक कि लिमिट दी गए थे फिर आई अंगलो-जर्मन नेवल अक्रिमेंट 1935 का यह मैंने explain किया है राइल लैंड मिलिटराइज जो आपका री मिलिटराइज 1936 का यह भी last lecture में explained है फिर रोम-बर्लिन एक्सेस आया 1936 का एंटी कमिटेंट पाक्ट आया फिर इस्पानिश सिविल वार आई उसके साथ एंशलेश विज ऑस्ट्रिया 1938 का उसके साथ म्यूनिक कॉन्फरेंस आई 1938 की और गीर देखा जाए तो एनेक्सेशन रेस्ट ऑफ दा श्रवाकिया का इसमें कुछ सरकम्सेंस के अंदर जो हो र और ब्रिटेन और फ्रांस ने प्रोटेस्ट करा सिर्व वरवली कर पाए ब्रिटेन ने कहा कि गैरेंटी जो इसको है बागी सारे श्रवाकिया की वह अप्लाइड नहीं होती सिंस्स इस्टेश वाकिया है एक खुदी ने रिक्वेस्ट करा है जर्मन को कि आप आई है तो हम क्या करेंगे इन्वेजन तो यह है ने और पॉलाइंड का इन्वेजन जो कि हमने देसे से डिसकस कर रखा है पहले हम बार बार इसको रिपीट क्या करें फिर भी थोड़ा अंदासा रिखते हूं जब श्रवाकिया को एनेक्स करा तो बिटेन ने डिसाइड करा कि यहां पे कोई भी दूसरा अभी इसमें नहीं होगा जर्मनी का और अनेक्सेशन पॉलाइंड का वो अनजस्टिफेबल था अभी तक हिटलर ने जस्टिफाइड करा था अपने क्रेम को टेरिटोरिय एक्स्पांशन के अपने आर्ग्योंट ऑफ एथनिसिटी को लेके और ट्रिटी अपने अनॉंस करा था इसको दान्जिंग चाहिए विटर की इच्छा थी कि वो रेल रोड करेंटिविटी को एक्सेश करें थू पॉलिश को रिडोर ताकि जर्मनी में वहां कनेट हो पाए इस पुश्या से हालकि सारे जो दिमांड्स थी वो अन्रीजनेबल थी क्योंकि कि दान्जिंग और 95% जर्मन पॉपलिशन दान्जिंग के अगर बात करें में 25% जर्मन पॉपलिशन थी और इकनोमिक कनेटिविटी इस पुश्या की यह सेंस बना रही थी बट केम सो सून आफ्टर शेटोस प्लवाकिया डिबेट त पोल्स को डर था गया ऐसा नौफुल इंवेजन कर लिया जाए विटेन ने कोशिश करी प्रेशर करने के रिए पोस को बट्य अगरी नहीं करें जर्मा के डिमांड्स को लेके मिटलर ने एक नौन अग्रेशन पैक्ट को साइन भी करा रश्या के साथ 1939 में इसको मैंने आपको लांस लेक्टर में बताया है ताकि आपको लेक्टर लाइक शेयर सब्स्राइब करिएगा आप मेरे चैनल को जॉइन करके मुझे मेरे काम में सपोर्ट करने के साथ साथ मुझे हर सोचल मेडिया लिंक पे फॉलो कर सकते हैं आपको लेक्टर फेसबुक पे तो मिलेंगे पीडिया आपको टेली ग्राम पे और